असलाम अलेकुम गाईज आप देख रहे हैं मेरा चैनल i-tech destination और आज की इस वीडियो में मैं Samsung Lexi 881 का आपको complete review दूँगा इसके specifications, features और इसकी performance किया है और आज कल market में इसकी price के चल रही है तो सबसे पहले इसके display की बात करते हैं Samsung ने इसके इंदर infinity u display दिया है अगर इसके screen size क इसकी बात करें तो इसके 6.4 inches का screen size है और इसके screen to type है वो Super AMOLED Full HD Super AMOLED display दिया गया है जिससे आपको बहुत ही कमाल का display experience मिलने माला है उसके बाद अगर इसके camera की बात की जाए तो इसके अंदर multi quad camera दिया गया है जिसमें सी यह सबसे पहला जो camera है वो 5 megapixel का depth camera है 48 megapixel का main camera दिय दिया गया है अगर आपका frame बहुत बड़ा है तो इस camera की मदद से आप उस frame को capture कर सकते हैं यह 123 degree angle का frame capture कर सकता है उसके बाद यहां पर दिया गया 5 megapixel का macro camera अगर आप किसी भी चीज़ की detail में देखना चाते हैं बहुत जाधर detail में देखना चाते हैं अगर कोई चीज बहुत चोटी लिकी होई है अब उसको बड़ा करके देखना चाहते हैं तो यह macro camera आपकी बहुत help करने वाला है उसके बाद अगर front camera की बात करें तो 20 megapixel का इसमें front camera प्रोवाइड किया गया है उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं साइट पर sim ट्रेड ही गई है इसके अंदर dual fast charging की option दे रहा कि आपको mobile जाया है वह fast charge होगा और यहां पर right side पर आप देख सकते हैं कि speaker panel है और left side पर यहां पर earphone check है उसके बाद अगर इसके security system की बात की जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं इस model के अंदर Samsung ने own screen fingerprint sensor दे रखा है पिछले जो models हैं उसके अंदर Samsung ने back प fingerprint sensor दिया है जो कि थोड़ा speed में slow है बट एकर innovation के लिहां से दिखा जाए तो यह एक नई चीज़ है कि on screen fingerprint sensor दिया गया है उसके इसके इंदर face recognition की option भी दी गई है अब हम इसके processor के बारे में बात कर लेते हैं अगर इसके processor की बात की जाए तो इसके अंदर octa core processor यूज किया ग fingerprint है अगर इसके chipset की बात की जाए तो इसके इंदर media tech का hellu p65 chipset यूज किया गया है अगर उसके performance की बात की जाए तो उसकी performance के लिहाद से यह chipset है वह नौर्मल केटेगरी में आता है अगर आप एक नौर्मल यूजर है और आपका कोई gaming अतार्फ रुजान नहीं आपकर gaming न इसको personally मैंने यूज किया है यह बिल्कुल भी हैंग नहीं होता और बहुत ही fast किसम की इसकी performance है Samsung ने इस variant के इंदर NFC और gyroscope का feature दे रखा है जो के इस model को अपने आप में एक specific बनाता है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर NFC का option दे रखा है और इसके इंदर gyroscope का option भी है NFC से आप जो है contractless payment भी कर सकते हैं NFC के परे में आप जानते ही होंगे उसके बाद बात हम कर लेते हैं इसके fingerprint sensor की speed की तो अगर आप इसके fingerprint sensor की speed देखें तो यह अगर जब screen ओन होगी तो आप देख सकते हैं यह कितनी दिल लगी इसको open होने में आप यह चेक से कर सकते हैं य इसना फास भी नहीं क्यूंकर वो जो बैक पर जो आता था बहुत आता है इसकी निस्वत फास्ट होता रहा बट यह एक इनुवेशन के लिहाँ से एक नहीं चीज़ा आप यह देख सकते हैं इसके face recognition भी बहुत फास्ट है इसका face recognition तो मैंने जो चेक किया यह वह फास्ट आ मैं आप यहां देख सकते हैं आप software information इसके इंदर जो यूई system जो Samsung ने यूज किया है वह 3.1 है उसका वर्जिन वन यूई यूज किया गया है वन यूई के बारे मैं आपको थोड़ा बाद बता दूं यह वन यूई जो Samsung ने बनाया है वह वन हैंडिड इंटरफेस है यह आप अपने पूरे मुबाइल को वन हैंड से कंट्रोल कर सकते हैं बहुत बढ़ा होता है तो हमें उपर से पैनल को जब open करन होता है तो हमें दूसरा हाथ भी यूज करना बढ़ता है ऐसे open करने के लिए लेकिन Samsung ने इसको बहुत ही असान मना दिया आप देखें स्क्रीन को पर आप कहीं भी यूज करेंगे तो ऊपर से पैनल ओपन होजएगा इसलिए Samsung ने इसको वन यूई कहा है उसके बाद Android version की ब सिंपल ऑप्शन है अगर आप जो सिंपल शॉट्स पगरा लेना चाहते हैं पाट अगर आप वाइड एंगल यूज करना चाहते हैं तो यह दे सकते हैं आप कि इसने ज्यादा फ्रेम कवर कर लिए 10x के अंदर जूम दिया गया है उसके बाद सीन ऑप्टिमाइजर भी इसक आप डाउनलोड भी कर सकते हैं यहां फेस के यह फीचर दे रखें अगरा फेस की टॉन वगएरा जो लाइन आइस वगएरा उसका सेटिंग करना चाहते हैं तो वह भी आप यहां से कर सकते हैं और यह जो स्क्रीन पर आपको कुछ पिक्टर दिखाई दे रही हैं वह मैंने इसरी मुबाल के एकीद से क्लिक किए हैं इसे अब इसके कैम रखेंट की क्वालजी कांगा सकते हैं पर्सुनली मैंने इसको यूज की इसका कैमरा है वह बहुत कमाल का और प्रोसेसर पीले से यह बहुत अच्छा है अब हम इसकी थोड़ी बहुत पर तो बहुत कर लेते है मार्केट के अंदर ब्लू ब्लैक ग्रीन और वाइट कलर में यह प्रोडक्ट अविलेबल है यह इसकी प्राइस चल रही है इस वक्त 37,000 चल रही है इस प्राइस रेंज में यह बहुत अच्छा मुवाइल सेट अगर आप लिनेज चाहते हैं तो आपके नॉर्मल यूजर नह कि इस वीडियो में इतना ही अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद दें है तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में प्रेस करें ता कि आपको नहीं आने वाली वीडियो उस टाइम पर मिल सकें